Hi everyone and welcome to EduCaptain. So यार अपने फ्री कोर्स की सीरीज़ में आज हम अपना फ्लेमिंगो को बहुत प्यारा चैप्टर करने वाले हैं, that is Lost Spring. मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने से पहले आपने इस चैप्टर की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन ज़रूर देखी होगी, क्योंकि इस वीडियो के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ जो कि पास्ट ईयर से जो ही मैंने उठाए हुए हैं और जिनके रिलेवेंसी बहुत ज़्यादा है। ये हमारी वीडियो का पार्ट वन होगा। इसके अंदर जो हमारी साहिब आलम वाली स्टोरी है, सिर्फ उसी के क्वेश्चंस मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। तो स्टोरी का टाइटल आपको पता है, sometimes I find a rupee in the garbage, और ये हमारी ऑथर जो है अनीस जंग जी है। तो बिना समय वेस्ट किए इस चैप्टर के सबसे पहले क्वेश्चन की ओर हम प्रस्थान करते हैं, और उससे भी पहले सबसे पहले हम हमारी जो रीत रही है कि हम चैप्टर का रिकैप देखते हैं, फिर थीम देखते हैं, फिर क्रक्स देखते हैं, और उसी क्रक्स को हम हमेशा से जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो यस, ज़रा एक बार इसको मैं यहाँ से क्लीन करता हूँ और ज़रा यहाँ पे हम एक बार एक एक करके इसको रीड करते हैं। सबसे पहले अगर मैं देखूँ तो हमने फोकस किस पे करना है भाई, साहिब आलम पे हमारा जो है पूरी स्टोरी के अंदर फोकस रहा है, ठीक है। साहिब आलम हमारे मेन कैरेक्टर रहे। देन उसके बाद यहाँ पे वो कहाँ रहते थे, सीमापुरी रहते थे। प्रोफेशन क्या था उसका, वो रैक पिकिंग करता था, ठीक है, कूड़ा उठाता था वो। देन उसके बाद हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन पूरे चैप्टर के अंदर, पूरी स्टोरी के अंदर क्या रहा है, पॉवर्टी एंड चाइल्ड लेबर, ठीक है। पूरी स्टोरी के अंदर हमने गरीबी देखी है, चाइल्ड लेबर देखा है कि किस तरीके से एक छोटी उम्र के अंदर बच्चे जो हैं वो अपने माता पिता का सहारा बन रहे हैं। देन उसके बाद अगर आगे हम देखें तो यहाँ पे लिखा है the author encounters rag pickers in Seemapuri. Seemapuri में ऑथर जो है रैग पिकर्स से मिलती है। Seemapuri is the periphery of is in the periphery of the Delhi. Periphery of the Delhi में दिल्ली से थोड़ा सा सटा हुआ है बिल्कुल, ठीक है। और इनके बीच में कंट्रास्ट भी दिखा है। Seemapuri and Delhi are poles apart in amenities and lifestyle, ठीक है। दिल्ली का लाइफस्टाइल अगर आप देखोगे बहुत अच्छा, और सीमापुरी का लाइफस्टाइल उतना अच्छा नहीं बताया गया है। देन उसके बाद rag picking is livelihood for the people in Seemapuri. यहाँ पे जो रैग पिकिंग है वही उनकी जीवन श्रेणी बनी हुई है, कहाँ पे, सीमापुरी के अंदर। देन उसके बाद refugees from Bangladesh lost their homes and land in storms. तो ये जो हमारे साहिब आलम है ये कहाँ से आए थे, बांग्लादेश में आए थे, क्योंकि वहाँ पे उनकी लैंड वगैरह सारी तबाह हो गई थी किससे, स्टॉर्म्स वगैरह से। देन उसके बाद disappointment in the common phenomena for them, ठीक है, ये बड़ा ही डिसअपॉइंटमेंट था उनके लिए। ये uh, जो है अपना हमेशा से वॉक करते थे, नंगे पैर अपना चलते थे, ठीक है। Garbage means livelihood for the adults, things wrapped in in the wonder for children. जो यहाँ पे गार्बेज था वो बड़ों के लिए तो पैसा कमाने का ज़रिया था, ठीक है, लाइवलीहुड का ज़रिया था, बट यहाँ पे जो चिल्ड्रन है उनके लिए एक खजाना हुआ करता था, ठीक है, ठीक है। लिविंग इन हटमेंट्स, ठीक है, ये uh, अपने हटमेंट्स के अंदर रहते थे, आपको पता है शेल्टर वगैरह डाल के रहते थे। Sahib Alam is among among the rag pickers. Sahib Alam भी जो है वो रैग पिकर ही था, उनमें से ही एक था। देन उसके बाद साहिब साहिब Alam means lord for the universe, ironical. यहाँ पे जो हमारी ऑथर है अनीस जंग, उसको एक पॉइंट ऑफ टाइम पे फील होता है कि यार ये बच्चा जिसका नाम साहिब आलम है जिसका मतलब ही यूनिवर्स का किंग है, वो जो है मतलब बड़ी आयरनिकली सी चीज़ है कि वो नाम से और उसके काम में बहुत फ़र्क है। देन उसके बाद Sahib is interested in the game of tennis out of his reach. आपको पता है साहिब आलम जब एक बार गए थे वो बताते हैं कि मुझे ये गेम बड़ा अच्छा लगता है, बट यहाँ पे मैं इसको नहीं खेल सकता। Gets employment in the tea stall, end के अंदर आते आते उन्हें टी स्टॉल के अंदर एक जो है एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है, वो चाय की टपरी पे काम करना शुरू कर देता है। Has to carry a heavy canister, जो uh, हमारे एंड में अनीस जंग जी कहते हैं कि जो उसका कट्टा था जिसके अंदर पहले वो अपना कूड़ा उठाता था, अभी ये जो चाय का कनिस्टर उसके पास है, कैनिस्टर उसके पास है, ये ज़्यादा हैवी है उससे comparatively. Has to work for a master, उसको एक मास्टर के लिए काम करता है, काम करना पड़ रहा है अब। Loses his carefree look and freedom, वो जो पहले बिल्कुल बिंदास होके घूमता था, अब वो टी स्टॉल पे काम करने के बाद बिंदास होके नहीं घूम पा रहा है। तो ये एक बात हो गई भाई, ठीक है। आगे चलते हैं बिना समय वेस्ट किए। आगे की ओर अगर प्रस्थान करें तो इसकी मेन थीम अगर हम देखें, the theme of the story revolves around the loss of child childhood. ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, मतलब ये एक बात बहुत इंपॉर्टेंट लिखनी है आपको कि पूरी थीम जो है कहाँ रिवॉल्व हुई है, loss of the childhood, innocence and the dreams due to socio economic disparities and the prevalence of child labour. सही है भाई, चाइल्ड लेबर जो uh, uh, हमारा हो रहा है उसकी रिवॉल्व ही प्रॉपर पूरी स्टोरी जो इर्द गिर्द घूम रही है। Sahib the protagonist symbolize the countless children who are forced to abandon their childhood and education in order to work in order to work and contribute to their family survival. ठीक है, यहाँ पे जो है uh, साहिब आलम तो उन तमाम बच्चों में से सिर्फ एक है जो कि उनका रिप्रेजेंटेटिव बना हुआ है। वो बता रहा है, दिखा रहा है स्टोरी के थ्रू कि ऐसे कई सारे बच्चे हैं जो कि अपने बड़ों का हाथ बटा रहे हैं उनके घर के दिनचर्या के अंदर, उनकी लाइवलीहुड के जीने के अंदर अपना रैक पिक कर करके, कूड़ा उठा उठा के। The story sheds light on the systematic issue that perpetuate such situations and call for social awareness and change to ensure a better future for the underprivileged children of India. ठीक है, यहाँ पे ये स्टोरी हमें क्या बता रही है कि भाई ये जो हमारे ये जो सिस्टम के अंदर अभी दिक्कत है और जो हमारे अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रंस है उनका मुद्दा हमारे सामने रखती है कि हमें उनको किस तरीके से जो है वो आगे निकालना है, उनके पास हम बेटर से बेटर क्या उनके लिए कर सकते हैं। ठीक है भाई, चलते हैं। उसके बाद अगर मैं इस पूरे चैप्टर का क्रक्स देखूँ तो इसका पूरे चैप्टर का क्रक्स क्या है, it shows it shows the depiction of the harsh realities faced by underprivileged children in a small Indian village. ठीक है, पूरा क्रक्स क्या है कि भाई यहाँ पे अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन जो है हमारे, जिनके पास सारी सुख सुविधाएँ नहीं है, वो किस तरीके से जो रियलिटीज़ है। यार देखो, हम एक रियल वर्ल्ड के अंदर पैर पता है कब रखते हैं, हमारे क्लास ट्वेल्थ के बाद, कॉलेजेस के बाद हम अपने एक रियल वर्ल्ड के अंदर पैर रखते हैं, जब हमें पता चलता है कि पैसा कैसे कमाया जाता है। ठीक है, और तब जाके हमें फील होता है कि नहीं यार, मेरे माँ बाप ने जिस तरीके से मुझे पढ़ाया है ना, कितनी मेहनत से उन्होंने पैसा कमा कमा के हमें जो पढ़ाया है, वो बहुत टाइम बाद जो है बात समझ में आती है। बट एक छोटा सा बच्चा जिसकी उम्र महज पाँच छः सात आठ साल दस साल भी रही होगी यार, क्या फ़र्क पड़ता है उम्र से। वो दस साल का मान लो एक बच्चा जो कि बचपन से पैसा कमा रहा है और अपने घर पे पैसा दे रहा है, तो आप ये देख सकते हो कि भाई वो हार्श रियलिटी कितनी जल्दी उन वो फेस कर लेते हैं वो बच्चे, ठीक है। Saheb a young boy in the story symbolizes the countless children whose childhoods are sacrificed due to poverty and the need of and the need to contribute to their family income. Sahib Alam क्या है भाई, एक, एक सिंबलाइज है जो कि बता रहा है काउंटलेस नंबर ऑफ चिल्ड्रंस के बारे में बता रहा है कि भाई मेरे जैसे बहुत से बच्चे हैं जो कि अपनी फैमिली के अंदर उनकी सर्वाइवल के अंदर हेल्प करते हैं कूड़ा उठा उठा के। The narrative underscore, the narrative underscores the loss of innocence and dreams as these children has are forced into child labour instead of receiving an education. यार देखो बच्चे का काम है उसको, अ, सिर्फ एजुकेशन मिलनी चाहिए, तभी वो अपने फ्यूचर की तरफ बेटर आगे बढ़ सकता है। और यहाँ पे इसी को रोकने के लिए कि बच्चों से काम ना कराया जाए, चाइल्ड लेबर भी जो है हमारा, अ, लॉ आया हुआ है कि भैया बच्चों से जो कि, अ, अट्ठारह साल से कम है उससे काम नहीं करवा सकते हो। तो बट लेकिन फिर भी जो उनके इनोसेंस है, उनकी, उनके ड्रीम्स जो है वो अपनी फैमिली को सर्वाइवल देने के चक्कर में, उनको सपोर्ट करने के चक्कर में वो सारी चीज़ें नष्ट हो जाती है, उनका पोटेंशियल सब खत्म हो जाता है। ठीक है भाई, यही पूरा स्टोरी का क्रक्स है। तो सबसे पहले अगर मैं इसके पहले क्वेश्चन की बात करता हूँ आपसे, तो कहता है what could, what could be some of the reasons for the migration of people from villages to cities. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, और आप लोगों को मेरी आदत पता है, मैं चैप्टर के अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस कराऊंगा, ऐसा नहीं कि भरपूर करा दूंगा, बट वो लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होंगे ना वो पूरे, मतलब ये लगा लो आपको लिखने ही लिखने पड़ेंगे। वो, वो आंसर एक बार अपने हाथों के नीचे से लिख लो, आपका पूरा चैप्टर तृप्त है, ये वादा है अपना। ठीक है भाई, तो ज़रा देखते हैं भाई इसका आंसर क्या कह रहा है भाई। इसका आंसर है, सबसे पहले अगर मान लो दो नंबर के अंदर ये क्वेश्चन आ रहा है तो आप कैसे लिखोगे, there are many factors cause the that causes migration of the people from Bangladesh to Seemapuri like urbanization. बहुत इंपॉर्टेंट है ये वर्ड्स हमेशा मार्क रखना। और जब कभी भी यहाँ पे, अ, जो माइग्रेशन की बात होगी तो क्योंकि चैप्टर के अंदर बांग्लादेश से सीमापुरी की माइग्रेशन दिखाई हुई है, तो हमेशा आंसर के अंदर बांग्लादेश से सीमापुरी की माइग्रेशन आप प्लीज़ शो कीजिएगा, इम्पैक्ट पड़ेगा, एग्जामिनर को पता चलेगा कि इस बच्चे को स्टोरी पूरी आती है। तो क्या क्या है भाई, सबसे पहले अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन भाई विलेज के अंदर उतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं होती, उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं होती, तो अर्बन चीज़ें जो है हमें कहाँ सिटीज़ में मिलती है, इसलिए वो बांग्लादेश से यहाँ पर आ गए। एजुकेशन, बच्चों के एजुकेशन के लिए यहाँ पर आए। एम्प्लॉयमेंट, उन्हें रोज़गार मिलेगा। सेफ्टी यहाँ पे ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे तो स्टॉर्म्स आ रहे थे, स्टॉर्म्स के अंदर उनकी सेफ्टी नहीं थी, यहाँ पे तो सेफ्टी है। एंड अदर बेसिक एम्यूनिटीज़, जो बेसिक चीज़ें हैं उनको वो सारी जो है यहाँ पे सीमापुरी के अंदर, मतलब सिटीज़ के अंदर आकर जो है प्रोवाइड होती है, इसलिए वो यहाँ पर आई। ये चार पांच चीज़ें आपको ज़रूर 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 लिखनी है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था, some villagers voluntary move to cities in the search of, uh, jobs.
In the search of jobs and better civic and health facilities. तो कुछ जो वहाँ के लोग थे वो तो वॉलेंटरी आए थे कि भाई नहीं हमें तो निकलना है वहाँ से, इन द सर्च ऑफ क्या, बेटर जॉब्स के लिए, बेटर रहन सहन के लिए, उनके सिविलाइजेशन बेटर हो पाए, अपनी हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए। क्योंकि गाँव के अंदर अगर आप रह रहे हो तो वहाँ पे आपको पता है कि अगर कोई बीमार पड़ जाए तो उसके लिए भी बहुत दूर जाना पड़ता है, ठीक है। देन उसके बाद other are forced to migrate when natural disasters like flood, storms, drought, famine etcetera destroy their houses and properties. तो जब वहाँ पे तूफान वगैरह आया था, उन्होंने बाकी लोगों का क्या हुआ कि तूफान वगैरह उनके घर वगैरह जो है वो तोड़ दिए थे, तब जाके बाकी लोगों को वहाँ से निकलना पड़ा, ठीक है। तो ये दो नंबर के अंदर अपना बिल्कुल सफिशेंट रहेगा, बिल्कुल भर के मार्क्स मिल जाएंगे। वहीं अगर आप लोगों को देखो, आप चाहो तो इसको भी प्रॉपर एक्सप्लेन कर सकते हो, अर्बनाइजेशन को जो है प्रॉपर अच्छे से आप एक्सप्लेन कर सकते हो। अगर मान लो ये क्वेश्चन आपका चार नंबर के अंदर आ गया, ठीक है, चार नंबर के अंदर आपका आ गया, तो अर्बनाइजेशन को थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दो एक दो लाइन के अंदर। एजुकेशन के बारे में फिर जो आगे थोड़ा बहुत बता दो कि यार एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ के अंदर, ठीक है। एजुकेशन नहीं मिलती तो बच्चा जो है वो अपने एक्चुअल पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाता, उसका थिंकिंग लेवल उतना ब्रॉड नहीं हो पाता। ये एक दो बातें जोड़ दो। चार नंबर के क्वेश्चन के अंदर बता रहा हूँ, एम्प्लॉयमेंट की थोड़ी सी वो बता दो। फिर चार नंबर के क्वेश्चन में पता है क्या करोगे आप, इनके पॉइंटर्स बना के लिखोगे। पहले आपने अर्बनाइजेशन लिखा, उसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया, फिर उसके बाद आपने एम्प्लॉयमेंट लिखा, उसको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया, फिर उसके बाद आपने जो है सेफ्टी लिखा, उसको जो है एक दो लाइन के अंदर एक्सप्लेन कर दिया, फिर उसके बाद आपने बेसिक एम्यूनिटीज़ लिखा, उसको जो है आपने एक्सप्लेन कर दिया। चार चीज़ें हो गई, चारों चीज़ें यहाँ पे भर के लिख दो। उसके बाद आप इसको क्लोज कैसे कर सकते हो, आप इसको क्लोज कर सकते हो हमारे प्रॉपर जो हमारा क्रक्स है, आप इसको प्रॉपर क्रक्स के थ्रू जो है वो क्लोज कर सकते हो। देखो मान लो आपने ये चारों चीज़ें लिखी, हल्की हल्की एक्सप्लेन कर दी, इसके अंदर से जो है आप फिर उसके बाद ये क्रक्स भी नीचे लिख सकते हो। हमेशा ध्यान रखना जो क्रक्स होते हैं वो आपके वो आपके 99% क्वेश्चंस के अंदर आके फिट होते हैं। आपके क्रक्स जो है वो 99% क्वेश्चंस के अंदर आके फिट होते हैं। बट ऐसा भी नहीं है कि आप अंधेधुन चल रहे हो, अंधेधुन भी नहीं चलना होता, थोड़ा सा आंसर का फ्लो देखना पड़ता है कि आंसर का फ्लो क्या चल रहा है आपका, तब जाके उसको घुसाना। बट 99% में, और मैं मुझे बिल्कुल मैं एकदम श्योर हूँ इस बात को लेके कि जब जिस दिन आप बोर्ड लिख रहे होगे ना, क्योंकि अभी सात आठ साल से तो मैं जो है इंग्लिश पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है, सात आठ साल से मैंने ये देखा कि क्रक्स जो है मैक्सिमम जगह आके फिट हो जाता है। एक आधा क्वेश्चन जो है मैंने किसी दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह के अंदर देखा है जहाँ पे क्रक्स आप नहीं घुसा सकते थे, अदरवाइज 99% क्वेश्चन के अंदर आपका होगा। और मेरा ये मेरा ये मानना है कि आप भी अगर जब अपना लिटरेचर वाला पोर्शन देखोगे तो जितने भी क्वेश्चन होंगे आप उसके 100% क्वेश्चंस के अंदर जो है वो प्रॉपर अपना क्रक्स फिट कर रहे होगे। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इसको मैं एलैबोरेट और कैसे करूँ, हमेशा उसके नीचे क्रक्स लिखो। होता क्या है, जब आप आंसर के नीचे कोई लॉन्ग फॉर्म आंसर है उसके नीचे क्रक्स लिखते हो ना, तो एक कम शब्दों के अंदर दो से तीन लाइनों के अंदर आप चैप्टर का पूरा निचोड़ भी उस आंसर के साथ दे देते हो, जो कि टीचर को ना तृप्ति देता है। आपने आंसर जो क्वेश्चन के अंदर पूछा है वो बात तो कर दी, ऊपर वाली चीज़ों के अंदर बात आपने कर दी, बट नीचे आप उसका क्रक्स दे देते हो ना जब, तो थोड़ी बेटर क्लैरिटी मिलती है कि हाँ भाई टीचर को लगता है इस बंदे को चैप्टर तो पूरा बहुत बढ़िया से पता है, तो टीचर आपको खुल के नंबर दे देते हैं, ठीक है। चले भाई आगे चले, ज़्यादा देर हो आगे बढ़ने की कोई दिक्कत परेशानी यहाँ तक I hope आप लोगों को नहीं होगी। चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। यार देखो आपको पता है एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस आपके आते ही आते हैं, और मैं आप लोगों को हमेशा से एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ मेरे भाई कि एक्सट्रैक्ट आप एक अच्छी तरीके से एक्सट्रैक्ट जब ही कर पाते हो जब आपने हर चैप्टर की, ध्यान रखना, जब आपने हर चैप्टर की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखी हो। क्या देखी हो? जब आपने हर चैप्टर की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखी हो। आजकल एक ट्रेंड चल चुका है आप लोगों के बीच में कि चैप्टर्स का जो है एंड डेज के अंदर एनिमेशंस देख लेंगे। यार एनिमेशन देखना ना रिवीजन चैप्टर को रिवाइज करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है एनिमेशन, बट अगर आप ये कह रहे हो कि आपने वो चैप्टर की सूरत भी नहीं देखी है एक बार, उसके बाद आप डायरेक्ट एनिमेशन देख रहे हो, तो मेरे भाई आप उस एफिशिएंसी से आंसर्स अपने पेपर के अंदर नहीं लिख पाओगे। आप ये हंड्रेड परसेंट मार्क्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो जब, ठीक है, बात है समझ में। तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला हमारा एक्सट्रैक्ट क्या है भाई, सबसे पहला एक्सट्रैक्ट की अगर मैं बात करता हूँ आपसे तो ये हमारा एक्सट्रैक्ट जो है तीन चार लाइनों को जो है वो दिया हुआ है। ये आपसे थोड़ा सा ज़्यादा लाइन का भी एक्सट्रैक्ट आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो सबसे यहाँ पे क्वेश्चन, अच्छा तीन क्वेश्चन हमें साथ ही दे रखे हैं यहाँ पे, तो एक बार एक एक करके इसको हैंडल करते हैं। कहता है कि who are being referred to as they in the given extract. यहाँ पे दे जो है वो किसके लिए कहा गया है? यार देखो सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊं, यहाँ पे ये एक्सट्रैक्ट अगर आपने बुक से पढ़ा होगा ना तो आपको ये देख के पता चलेगा कि ये जो है वो साहिब आलम वाली स्टोरी से आया है, मुकेश वाली स्टोरी से आया है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे वो दे की बात कर रहा है। अब दे देखो, wherever they find, wherever they find food they pitch their tents that become transit homes. यहाँ पे अब ये दे की बात कर रहा है। अब एक बात बताओ, अगर आपने लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन ही नहीं देखी होगी ना मेरे भाई, तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप मुकेश फैमिली या फिर बैंगल मेकर्स पे भी जाके टिक कर दो, क्योंकि आपको तो आइडिया नहीं है उतना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि ये दो ऑप्शन तो हमारे एग्जैक्ट इसी तरीके से जो है वो निकल गए, ठीक है। अब उसके बाद साहिब फैमिली की बात हो रही है, रैक पिकर्स की बात हो रही है, तो आपको ये याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे प्रॉपर उसने रैक पिकर्स की जो हमारे लिए बात की थी कि वो हमेशा अपना तंबू जो है वहाँ पे गाड़ देते थे। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई जलन, कोई खुजली यहाँ पे I hope नहीं होगी। उसके बाद देखो ज़रा, the rag pickers have no identity, no permits, but dash enable them to buy grain. यहाँ पे उनके पास कुछ भी नहीं था, तो बट एक चीज़ उनके पास थी जिससे वो जो है अपना ग्रेन्स, अपने खाने पीने की चीज़ खरीद लेते थे। वो क्या था भाई, उनके पास राशन कार्ड था। क्या था भाई उनके पास? राशन कार्ड था, उसे वो खरीद लेते थे। आगे देखते हैं भाई, नेक्स्ट हमें क्या देगा, which of the following statement is not true. ध्यान रखना, बच्चे क्या करते हैं सिर्फ और सिर्फ ऐसे क्वेश्चंस के अंदर ट्रू पे ध्यान दे देते हैं, not true के ऊपर ध्यान नहीं दे पाते। तो with the reference of the extract, इस एक्सट्रैक्ट से कौन सा क्वेश्चन जो है, कौन सा स्टेटमेंट जो है वो not true है।
Seemapuri is situated in the periphery of the Delhi, ये तो हमारा ट्रू है भाई, ये वाली चीज़ हमारी बिल्कुल ट्रू है। उसके बाद देखो rag pickers has gradually acquired the proportions of the fine art. Rag, uh, क्या बोला है, rag picking has gradually acquired the proportion of the fine art. यही तो हुआ था साहिब आलम वाली स्टोरी के अंदर, जो रैग पिकिंग है वो एक तरीके की फाइन आर्ट बन गई थी। वहाँ पे लोग बहुत बारीक बारीक बहुत बढ़िया बढ़िया तरीके से जो है वो रैग पिक करने लगे थे। तो ये बात भी बिल्कुल ट्रू है भाई, इसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखो squatters who came from Bangladesh have been living in Seemapuri since 1971 without permits. यही तो था, 1971 के बाद वो विदाउट परमिट्स ही रह रहे थे यहाँ पे, उनके पास कोई अधिकार नहीं था वहाँ पे रहने का, बट विदाउट परमिट्स वो रह रहे थे, ठीक है। तो ये भी बात बिल्कुल ही सत्य है भाई। तो इसके बाद हमारा आंसर क्या बचेगा, ऑप्शन नंबर 4। दे क्या रखा है पहले एक बार रीड तो कर ले। For the children rag picking is the only profession that brings them immense joy. नहीं, ऐसा नहीं था। यहाँ पे देखो एक बात बताओ, अगर सिर्फ और सिर्फ रैग पिकिंग ही एक अच्छा जॉय देता तो स्टोरी के अंदर साहिब आलम जो है बार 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 अनीस जी के पास जाके बोलते कि तुम्हारा स्कूल रेडी हुआ क्या, मुझे आना है पढ़ना, पढ़ने के लिए। इसका मतलब है उसके लिए जॉय पढ़ना भी था, तो सिर्फ रैग पिकिंग तो नहीं था, ठीक है। चलो भाई आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट देखते हैं भाई। Garbage has two meanings for the rag pickers of Seemapuri, what are they? दो मतलब थे, ठीक है, गार्बेज के यहाँ पे दो मतलब थे, क्या थे वो दो मतलब, देखते हैं भाई। सबसे पहले फॉर एल्डर्स यहाँ पे क्या था भाई, अगर मैं मोटा मोटा आपसे निष्कर्ष निकालने की कोशिश करूँ, बड़ों के लिए रैग पिकिंग का मतलब था कि भाई वो अपनी लाइवलीहुड देखेंगे, वो अपना, अ, जीवन कैसे जीना है ये सारी चीज़ें देखेंगे। बट जो बच्चे थे उनके लिए रैग पिकिंग का मतलब क्या था, उनके लिए तो वो खजाना था, गोल्ड था। उन्हें अगर सिल्वर कॉइन मिल जाता तो वो और डीप, बहुत और पैशन के साथ जो है वो अपना खजाना, अ, अपना सिल्वर कॉइन और ढूंढना शुरू कर देते थे। तो यहाँ पे देखो भाई क्या क्या है, for the elders in Seemapuri garbage is the vital source of survival and the means to earn their daily bread. ठीक है, डेली ब्रेड रोजमर्रा की जो, अ, खाने की चीज़ें वो, अ, इकट्ठा करने का एक जरिया था। The discarded item in the garbage become their livelihood. ठीक है, as they, uh, meticulously collect and sift, uh, through the waste, uh, salvaging materials they can be recycle and sold. ठीक, वो क्या करते थे भाई, उनको उठाते थे, ठीक है, प्लास्टिक वाले एक तरफ कर लिए और सारी चीज़ें एक तरफ कर लिए, उनको जाके सोल्ड कर देते थे, ठीक है। उस तरीके से वो अपनी लाइवलीहुड, ब्रेड एंड बटर वो अपना चला रहे होते थे। But for the kids, but for the kids in Seemapuri garbage means something different, it's like a treasure और, और गोल्ड। ये गोल्ड वाली बात जो है ना वो ज़रूर लिखना, आप चाहे भले ही ट्रेजर को एक बार को स्किप कर देना, बट ये गोल्ड ज़रूर लिखना क्योंकि वो मेंशन्ड है, वो आपके चैप्टर के अंदर गोल्ड वर्ड जो है ना वो मेंशन्ड है, तो इसलिए गोल्ड ज़रूर लिखना, ठीक है। तो क्या था भाई, it's like finding a treasure और gold in the middle of all the dirt, पूरी गंदगी के बीच में एक गोल्ड, एक सोना, अ, मिलने वाली जैसी चीज़ थी उनके लिए। Sometimes as a search through the piles of the trash the kids discover silver coin hidden. ध्यान रखना सिल्वर कॉइन हिडन, ये वाली बात आपको अंडरलाइन करके लिखनी है हमेशा। हर एक, अ, आंसर का ना कुछ एक बात होती है जो कि एग्जामिनर देखना चाहता है। तो आप क्या करना, एग्जामिनर को ईजी रहे, आपने ब्लू पेन से पूरा लिखा, नीचे कुछ नहीं करना, ये नहीं कि उसके ऊपर चार बार चार बार पेन लगा दो ना, कुछ ऐसे नहीं करना। आपको सिर्फ और सिर्फ सिल्वर सिल्वर कॉइन लिखा और इसके नीचे क्या होती है, ऐसी सीधी सी लाइन होती है ना, मान लेते हैं हमारी आंसर शीट की ऐसी सीधी सी लाइन ये पूरी प्रॉपर आगे तक जा रही है। आपको पता है क्या करना है, बस जैसे सिल्वर कॉइन लिखा आपने, सिल्वर कॉइन के नीचे एक ऐसी लाइन मार दी ब्लैक कलर से या ब्लू कलर से ही नीचे उसके लाइन मार दी, ठीक है। ज़्यादा उसके अंदर मत करना, वो हाईलाइटेड दिखती है चीज़ अपने आप, जब आप पूरी आ, पूरा आंसर लिखोगे तो उसके अंदर हाईलाइटेड दिखेगा। आगे देखो, the idea of finding more valuable things in the garbage becomes a kind of exciting adventure for them, ठीक है। फिर जैसी उनको चीज़ मिलती है तो उनके लिए और वैल्यूएबल चीज़ें ढूंढना एक क्या बन जाता है, एडवेंचर वाली चीज़ बन जाती है उसके लिए। A way to forget about the difficult part of their everyday's life at least for a little while. जैसे ही उन्हें मिलता है तो उनकी ज़िंदगी में कितने कष्ट हैं वो सारी चीज़ें वो भूल जाते हैं, एटलीस्ट कुछ समय के लिए ही भूल जाते हैं। तो ये दो नंबर के लिए वैसे तो थोड़ा सा बड़ा आंसर मैंने लिखा हुआ है, बट आप इसको दो तीन लाइन के अंदर समअप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। बट अगेन वही, अगर ये क्वेश्चन हमें चार नंबर के लिए देखने को मिल रहा है तो मैं आप लोगों को हमेशा से एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ कि बेस्ट चीज़ होती है उसके नीचे आप उसका जो है वो क्रक्स ज़रूर लिख दो। देखो फिर मैंने यहाँ पे ये लिखी, ये वाली बात लिखी, उसके बाद it shows a depictions of hard reality, ठीक है। अब यही बात जो है ना, यहाँ से अगर आप इसको यहाँ से यहाँ से इसको यहाँ कनेक्ट करके पढ़ोगे तो भाई ये दोनों लाइन कनेक्ट हो रही है कि भाई ठीक है, उनकी जो है डिफ़िकल्ट पार्ट है, उनको थोड़ी बहुत के लिए राहत जरूर मिलती है, बट ये जो शो कर रहा है ना वो हार्श रियलिटी शो कर रहा है अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन के लिए, जो कि स्मॉल इंडियन छोटे छोटे गाँव में रहते हैं। साहिब आलम तो उनका सिंबलाइज ही हो गया एक तरीके की चीज़ है, ठीक है। आपने चीज़ों को कंक्लूजन की तरह क्रक्स के अंदर नीचे लिख दी, तो ये जो क्रक्स है ना हमारा, वो हर आंसर में ना कंक्लूजन की तरह एक निचोड़ की तरह काम कर रहा होता है, ठीक है। बात आ रही है समझ में इसके अंदर। चलो भाई बिना समय वेस्ट किए आगे की ओर प्रस्थान। क्या कहता है भाई क्वेश्चन? क्वेश्चन हमें कहता है what makes the author embarrass at having a promise that was not meant, ठीक है। आ, हमारी जो अनीस जी थी उनको एक प्रॉमिस बहुत ज़्यादा एम्बेरसिंग लग रहा था बार बार, वो कौन सा प्रॉमिस था याद है आपको? उसने आ, साहिब को बोला था कि अगर मान ले मैं तेरे लिए स्कूल बनवा दूंगी तो तू स्कूल आएगा। तो अब क्योंकि हमारे साहिब आलम को तो भाई था क्रेज स्कूल जाने का, उसको तो मन में बैठी हुई थी, वो तो बच्चों को देखता था कि हाँ भाई वो भी स्कूल जा रहे हैं मैं नहीं जा रहा, तो वो बार बार आके फिर हमारी अनीस जी को बोलता था कि नहीं आपका स्कूल बना क्या, आपका स्कूल बना क्या, मुझे आना है। तो अब जो हमारी अनीस जी है उनको एम्बेरस फील होने लग गया था कि यार मैंने बच्चे को बोल तो दिया बट अब ये चीज़ प्रैक्टिकली हो नहीं पा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, on encountering with Sahib the author asked him to go to school. Immediately at immediately at the thought she realize that the advice must sound very hollow. यहाँ पे यहाँ पे वो ये कह रही है कि भाई जैसी साहिब से उसका एनकाउंटर होता है, वो उनसे मिलती है, वो उनसे बोलते हैं कि तुम स्कूल जाओगे, लेकिन इमीडिएटली उसको ये ये पता चलता है कि जो मैंने एडवाइस दी है वो कितनी खोखली है। इस बच्चे की लाइफ में ऑलरेडी इतनी ज़्यादा दिक्कतें हैं, ये कैसे स्कूल जा पाएगा, इनके तो एडमिशन्स भी जो है वो ठीक से नहीं हो पाते हैं, ठीक है। On the other hand Sahib replies that there is no school in his neighbourhood. और साहिब ने क्या रिप्लाई दिया था कि भाई उसके आसपास जो है कोई भी स्कूल नहीं है, and he will go if the authorities make one. वो कहता है कि हाँ मैं जाऊंगा अगर यहाँ पे हमारी जो अथॉरिटी, हमारी सरकार जो है वो स्कूल बना देंगी। आगे देखो, she asked him what if she starts the school. मैंने बोला नहीं ये बात कि उसने बोला था कि अगर मैं स्कूल स्टार्ट कर दूँ, विल ही गो, क्या तू जाएगा? Sahib goes on asking her is your school ready. तो साहिब जो है बार बार उसके पास जाके पूछता था कि तुम्हारा स्कूल रेडी है। She feels embarrassed at having made promise that was not meant. उनको इस चीज़ का जो है वो बहुत ही पश्चाताप था, एक प्रॉमिस उन्होंने कर दिया था जो कि पूरा मेंट नहीं हो पा रहा था। ठीक है, ये दो नंबर के अंदर भरपूर है, आपकी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर मैं इसको चार नंबर के अंदर देखना चाहूँ तो देखो भाई, ये देखो, she feel embarrassed at having made a promise that was not meant. It shows the depiction of the harsh reality faced by the underprivileged children in the small Indian villages. Sahib, a young boy in the story, symbolizes the countless children whose childhood are sacrificed due to poverty and the need to contribute to their family income. मतलब इस तरीके से आंसर सजाए जाते हैं मैंने भाई। चार नंबर के आंसर लिखने में कोई बहुत बहुत तोप नहीं चलानी पड़ती आप लोगों को। सही है, कोई दिक्कत इसके अंदर, कोई परेशानी, कहीं दिक्कत? चलो भाई, तो आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। साहिब आलम का प्रॉपर जो है हमने प्रॉपर निचोड़ देने की मैंने आप लोगों को कोशिश की है। मुझे उम्मीद है आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा क्या आप इन सेशंस को एंजॉय कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। आई होप आप इन सेशंस को बिल्कुल एंजॉय कर रहे हो। मिलता है इसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.